स्वागत है दोस्तों आपके अपने यूट्यूब चैनल पे quotex live trading. और आज इस वीडियो में हम कंपाउंडिंग करेंगे बहुत ही छोटे अमाउंट के साथ। सिर्फ हमारे पास थर्टी थ्री डॉलर है और हमारा टारगेट होगा चार पाँच हज़ार डॉलर करने का। लेकिन जितना ये सुनने में अनबिलीवेबल लग रहा है उतना ये ईजी और होने वाला चीज़ है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको सारा कॉन्सेप्ट भी बताने वाली हूँ। और इस वीडियो को लास्ट तक देखना आपको बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि हमको एक दिन प्रॉफिट होता है, दो दिन होता है, तीसरे दिन चौथा दिन हम लॉस कर जाते हैं, राइट। तो सब कुछ जानने के लिए क्यों लॉस होता है, क्योंकि ऐसा कोई स्ट्रैटेजी और ऐसा कोई प्राइस एक्शन नहीं है कि वो सब मार्केट पर काम आए। लाइक मैंने कुछ सीख लिया और मैं उसको हर बार ही यूज़ करूँ, हर बार ही उसी से प्रॉफिट करूँ, ऐसा नहीं होता है। तो क्या सिचुएशन है मार्केट जब हम ट्रेड करने वाले हैं, अभी क्या रियल सिचुएशन आने वाली है, हर एक चीज़ पे मैं आपको अच्छे से डिफाइन करने वाली हूँ हर एक ट्रेड का कॉन्सेप्ट। तो मेक श्योर कि आप वीडियो को लास्ट तक देखो और चैनल पर नए हो तो मेरे प्लीज यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, बेल नोटिफिकेशन को ऑन रखो ताकि ऐसे ही लेटेस्ट अपकमिंग वीडियोस मिस ना हो जो आपको कहीं और ना मिले शायद। तो यार बने रहो और वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैं चाह रही थी कि मेनली मैं फोकस करूँ प्राइस एक्शन पे, तो अभी मैं कोई इंडिकेटर का यूज़ नहीं कर रही हूँ। लेकिन जैसे कई लोगों ने कहा था कि इंडिकेटर का यूज़ ना करे, हाँ आप इंडिकेटर का यूज़ नहीं कर सकते हो, लेकिन इसको करने से भी हमको कोई घाटा नहीं है, प्रॉफिट ही है। क्योंकि अगर इसका भी हम कुछ फंक्शन जानते हैं तो प्राइस एक्शन के साथ ऐड करके इससे भी हम प्रॉफिट लेंगे। इंडिकेटर बेस्ड पूरा का पूरा ये जो मेरा स्ट्रैटेजी है वैसा नहीं है, इंडिकेटर का कुछ कुछ हेल्प हम लेंगे, मेनली हमारा प्राइस एक्शन पे ही रहेगा। तो यहाँ पर सिर्फ एक हम इंडिकेटर रखेंगे जहाँ पर इसकी वैल्यू को मैं सॉरी कम करना था, फाइव कर लूँगी और कलर को ग्रीन कर लूँगी। और यहाँ पर मुझे एक जिगजैग चाहिए और जिगजैग को मैं कर लूँगी यहाँ पर सिक्स। और ये जो मेरा मूविंग एवरेज था इसको थोड़ा सा बढ़ा लेना ही ज़्यादा ठीक रहेगा। सेवन की वैल्यू में करेंगे हम इसका यूज़ और स्ट्रैटेजी इंप्लीमेंट हो गई है, ठीक है। अब मैं ये कलर येलो कर लेती हूँ। और अगर आप चैनल पे नए हो तो मैंने आपको बोल दिया आप सब्सक्राइब कर लीजिए। और साथ ही साथ अगर आपको कोई Quotex का अकाउंट नहीं है then video के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा, आप वहाँ से अकाउंट क्रिएट कर सकते हो। दस हज़ार डॉलर डेमो प्रैक्टिस के लिए मिलता है। और साथ ही साथ आप मुझे टेलीग्राम पे भी फॉलो कर लेना, because वहाँ पर आपको डेली अर्निंग कंटेंट और भी कई चीज़ें मिलती है। हाँ तो ये आप देख लो, ये हमारा जो ग्रुप है इसमें अभी कंपाउंडिंग सीरीज भी है वन हंड्रेड टू फाइव हंड्रेड का, और इसका क्या रूल्स है ये सारा चीज़ आप जाकर पढ़ लेना। तो आप जल्दी से इसमें ऐड हो जाओ ताकि आप भी अपना कंपाउंडिंग कर पाओ। और यहाँ पर आपको शॉर्ट शॉर्ट सिग्नल्स भी मिलते रहती है। और भी अगर आपके कुछ डाउट होता है तो आप मुझे पर्सनल आईडी पर टेक्स्ट कर सकते हो। और ऐसे ही शॉर्ट शॉर्ट के लिए आप मुझे टेलीग्राम पे ज़रूर फॉलो करना और अपने डाउट्स भी आप मेरे साथ क्लियर कर सकते हो। तो चलो ये तो थी टेलीग्राम की, और अभी ये कुछ स्ट्रैटेजी के बारे में हम बात करेंगे और सोचेंगे कि हमको यार देखो कहीं भी आप प्रॉफिट कर लो कि ऐसा नहीं होता, आपको सब कुछ देखना है। जैसे कि अभी मैं यहाँ पर बताऊँ, अभी यहाँ पर इस कैंडल को मैं थोड़ा सा रीड करूँगी और उसके बाद फिर हमारा जो फर्स्ट ट्रेड होगा वो मैं लगा के आपको बताऊँगी कि क्या कॉन्सेप्ट के बेसिस पे हम ट्रेड कर रहे हैं।
चलो अब यहाँ पर देखो मार्केट कई तरीके के होते हैं। पहला हमारा जो मार्केट ट्रेंडिंग होता है, दूसरा मेरा मार्केट क्या होता है जो किसी रेंज में चलता है, लाइक किसी ने मार्केट ने अपना एक रेंज बना लिया और मार्केट उसी रेंज को फॉलो कर रहा है। तीसरा मेरा क्या होता है मार्केट कि रेंज में भी नहीं है, ट्रेंड में भी नहीं है, स्टक है, मतलब कि किसी लेवल पर मार्केट स्टक कर गया। ये आप देख रहे हो। अब इसको बताओ, ये ग्रीन भी बना रहा है, लाल भी बना रहा है, अब ये कोई लेवल नहीं है, ये कोई रेंज नहीं है, मार्केट यहाँ पर स्टक कर गया है। तो ये तीन तरीके के मार्केट होते हैं। अब तीनों तरीके के मार्केट के लिए क्या स्ट्रेटजी है, इसको जानने के लिए वीडियो को पूरा देखो। चलो बढ़ते हैं अपनी फर्स्ट ट्रेड की तरफ। और यहाँ पर जो रिजेक्शन हमको देखने को मिला है डाउन डायरेक्शन के ट्रेड के लिए, तो मैंने ये स्टक मार्केट में डाउन डायरेक्शन का ट्रेड लिया। अगर कॉन्सेप्ट की बात करें, प्राइस एक्शन तो मैं आपको बताऊंगी, सबसे पहले प्राइस एक्शन तो बताऊंगी, कुछ इंडिकेटर का भी मामला समझते हैं क्या है। आपको दिख रहा है कि जिगजैग ऊपर गया और अपना एक कॉर्नर बना दिया और उसके बाद फिर वो डाउन जा रहा है, ठीक है। यानी कि जिगजैग से हमको रिवर्सल की यहाँ से डाउन डायरेक्शन की सिग्नल मिल रही है। कंफर्मेशन के लिए मैंने यहाँ पर जो मूविंग एवरेज रखा है वो ऐसे आपको दिख रहा है कि वो क्रॉस कर दिया है जिगजैग को। तो जब भी मेरा क्रॉस ओवर होगा हमको सिग्नल मिलती है। इंस्टेंट अगर हम ट्रेड लेते हैं और कुछ कंफर्मेशन देखने के बाद तो अच्छा प्रॉफिट होता है। लाइक यहाँ क्रॉस ओवर हुआ और ट्रेड हम वहां जाके लेंगे या यहाँ जाकर लेंगे तो थोड़ा रिस्की हो जाता है। तो ये भी इंस्टेंट क्रॉस ओवर भी हुआ है और कुछ प्राइस एक्शन है जिसके बेसिस पे मैंने ये ट्रेड लिया है। अब यहाँ पर क्रॉस ओवर आपको दिख रहा है, यहाँ से एक्चुअली ये जो क्रॉस ओवर है इसका एक सेकेंड मैं आपको थोड़ा साफ जगह पे बताऊंगी कि एक दो तरीके के, तो फर्स्ट ट्रेड मेरा विन हो गया। सबसे पहले क्रॉस ओवर का फंडा बता दे रही हूँ। देखो क्रॉस ओवर का बहुत ही सिंपल सा है। अगर जिगजैग इस जिगजैग को ऐसे में ऊपर से नीचे की ओर, अच्छा एक्चुअली मुझे आपको ऐसे बोलना चाहिए, सॉरी, यहाँ पर आपको दिख रहा है कि मेरा जो जिगजैग की येलो लाइन है ग्रीन लाइन को ऊपर से नीचे की ओर क्रॉस कर रही है, तो ये क्रॉस क्रॉस ओवर की मैं बात कर रही हूँ। यही सिंपल सा था जिसको मैं कॉम्प्लिकेटेड बना रही थी। तो यहाँ पर भी तो हो ही गया था, एक्चुअली मैं ही थोड़ा अजीब ही कर रही थी, छोड़ो। तो ये जो जिगजैग है ये ऊपर से नीचे की ओर अगर जाएगा ऐसे में को क्रॉस करके तो डाउन डायरेक्शन की, तो ये क्रॉस ओवर तो हमको मिल ही गई, इसलिए मैंने डाउन डायरेक्शन का ट्रेड लिया। और क्या प्राइस एक्शन है इसको जानने के लिए प्लीज वीडियो को लास्ट तक देखना। ऐसे ही कुछ भी देखकर कुछ भी जज करके आपको नहीं जाना है, मैं सब कुछ आपको बता रही हूँ। वैसे ही अगर जिगजैग की येलो लाइन नीचे से देखो नीचे से क्रॉस करे ना, उससे ज्यादा अच्छा है कि जिगजैग कोई कॉर्नर बना दे, जैसे कि ये कॉर्नर हुआ, ये कॉर्नर हुआ, ये कॉर्नर हुआ, तो ये जिगजैग का एक कॉर्नर है। अब कॉर्नर के कॉर्नर सेट हो गया, यानी कि यहाँ से रिवर्सल हो सकता है क्योंकि जिगजैग ने कॉर्नर बना दिया। कंफर्मेशन के लिए हमको एक हेल्दी ग्रीन कैंडल चाहिए, एक अच्छी मोमेंटम वाली, ऐसी वैसी कैंडल नहीं चाहिए, ऐसा विदुर विदुर का कैंडल हमको नहीं चाहिए, डोजी टाइप का कैंडल नहीं चाहिए, एक अच्छा वॉल्यूम का कैंडल तब तक नहीं मिलेगा तब तक हम वेट करेंगे। और ना सिर्फ इतना बल्कि जिगजैग ऊपर की ओर जाए ग्रीन लाइन को क्रॉस करते हुए, तो अप डायरेक्शन की ट्रेड लेंगे। और जो कैंडल है मेरी वो ग्रीन लाइन के ऊपर में बनना मस्ट है। जैसे कि ये ग्रीन के लाइन के ऊपर में इसकी बॉडी आ गई है, लेकिन थोड़ा रिस्की है, कोशिश करो कि कम से कम पूरा आ जाए। तो अब यहाँ पर देख सकते हो कि हम ट्रेड प्लेस कर सकते हैं अप डायरेक्शन की। अब यहाँ पर कुछ गड़बड़ है, जैसे कि आपको ध्यान रखना है, पहला इस लेवल पर एक रेजिस्टेंस है, तो आप यहाँ पर डाउन डायरेक्शन की ट्रेड प्लेस ना करो। एक्चुअली ये कोई लेवल नहीं होता, इसके आसपास से भी मार्केट रिजेक्ट हो सकता था, बट क्यों नहीं हुआ रिजेक्ट, इसकी कंफर्मेशन हमको मिल रही है कैंडल के मोमेंटम से, बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग कैंडल बन रहा है। और इस कैंडल की बात कर लूँ, इस कैंडल को देखने के बाद क्या हम शॉर्ट शॉर्ट इस डायरेक्शन में इस, इस कैंडल पर ले सकते हैं? हंड्रेड परसेंट ले सकते हैं, because एक तो मेरा सपोर्ट लेवल, दूसरा जिगजैग ऊपर की ओर इसको क्रॉस करके चला गया, तीसरा एक अच्छी मोमेंटम वाली कैंडल मिली, और चौथा इसकी अपर शैडो ज्यादा बड़ा है, बहुत ज्यादा नहीं बड़ा है, ये नहीं कि इतना बड़ा हो जाए तो ये क्या शो करेगा, ये रिजेक्शन को शो करेगा, तो ये ये अच्छा नहीं है। लेकिन लोअर शेडो से ज्यादा बड़ा अगर ग्रीन कैंडल में अपर शेडो होगा तो ये हमारे लिए शॉर्ट शॉर्ट सिग्नल से अगली कैंडल में अप डायरेक्शन की ट्रेड लेने के लिए after the getting confirmation from also zigzag and moving average और एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल, दो दो सपोर्ट लेवल क्रिएट हो गया है, जिसकी वजह से हमको यहाँ सॉलिड कंफर्मेशन मिलती है। और भी कई चीजें हैं वो हम आपको आगे बताएंगे, जिसके लिए प्लीज वीडियो को लास्ट तक देखो। और अब तक अगर चैनल में चैनल को देख रहे हो, वीडियो को देख रहे हो, तो प्लीज लाइक करना, सब्सक्राइब करना। और अभी हम चलेंगे अपनी दूसरी ट्रेड की तरफ और देखेंगे कि कहाँ पर हमको अपॉर्चुनिटी मिल रहा है। ओके, अब यहाँ पर क्या ट्रेड होनी चाहिए? Let suppose market में पहला तो एक देखो यार, आपका एक और फर्स्ट प्रायोरिटी है कि ट्रेंड तो एनालिसिस कर लो। हाँ, मार्केट का ट्रेंड अप है from why because of cross over, yellow line green line को क्रॉस तो कर ही दिया है, और साथ ही साथ uh, एक सेकेंड, ये बस कैंडल के फ्लक्चुएशन को देखने दो ताकि मैं फिर कुछ ट्रेड भी ले पाऊँ। और यहाँ पर जो ट्रेड की कंफर्मेशन मिली डाउन डायरेक्शन की। अब ट्रेड क्यों लिया? सबसे पहले तो ट्रेंड मेरा क्या है, अप है। ट्रेड किस डायरेक्शन में है? डाउन डायरेक्शन में। और क्या हमको जिगजैग ऐसे करके डाउन जाते हुए मिल रहा है? नहीं मिल रहा है। तो ये हो गया रिस्की ट्रेड, आपको यहाँ पर ट्रेड प्लेस नहीं करना है। But according to my analysis experience मैंने यहाँ पर ट्रेड प्लेस किया है। अब इसका रिजल्ट का वेट करेंगे, तब तक आप कुछ चीज़ों को समझो। ट्रेंड को एनालिसिस करना हमको फर्स्ट प्रायोरिटी है, ट्रेंड का क्या डायरेक्शन है। दूसरा है स्ट्रॉन्ग लेवल को आइडेंटिफाई करना। अब यहाँ पर आपको दिख रहा है कितना स्ट्रॉन्ग लेवल है। बात करो तो एक लेवल, दो लेवल, तीन लेवल, चार लेवल, मतलब यहाँ पर बहुत ही ज्यादा स्ट्रॉन्ग लेवल है। हो सकता है कि मार्केट अब इसको तोड़कर ब्रेकआउट करके अप जाए, एब्सोल्युटली ऐसा हो सकता है। ऐसा थोड़ी है कि रेजिस्टेंस से तो डाउन जाएगा, इसको तोड़ भी सकता है। बट बट रिजेक्शन तो चाहिए ना। मार्केट अगर रिट्रेसमेंट लेता है, ऐसे डाउन जाकर फिर अप जाएगा, तो ये हमारे लिए एक अच्छा बायर्स के लिए, ओके तो बायर्स के लिए जब मार्केट ऐसे रिट्रेसमेंट लेकर अप जाता है तो ज़्यादा ताकत वाली बात होती है। अब मैंने ट्रेड इसलिए लिया क्योंकि पहला तो इतना स्ट्रांग यहाँ रेजिस्टेंस लेवल है, मार्केट कैसे नहीं रिजेक्ट होगा भैया। अब ये कैंडल रिजेक्ट होगी ये मुझे इसलिए पता चल गई क्योंकि यहाँ इसके पिछले वाले कैंडल को देखो, इस कैंडल में मैंने क्या कहा, ग्रीन कैंडल पर अगर अपर शेडो ज्यादा होगा तो ये हमारे स्ट्रेंथ को शो करता है, लेकिन इसमें लोअर शेडो है। चलो ठीक है, कई लोग कह सकते हैं लोअर शेडो तो है, लेकिन ये मार्केट में जैसे कि सेलर से कैंडल यहाँ तक बना, फिर सेलर सॉरी बायर हाँ सेलर से कैंडल यहाँ तक बना, फिर बायर्स ने प्रेशर दिखाया जिसकी वजह से ये ठप से यहाँ पर खत्म हो गया। तो ये तो ये भी शो कर रहा है कि बायर्स कंटिन्यू करेगा, यस। लेकिन एक चीज आप देख रहे हो कि जितना भी अभी ये मेरा कैंडल बन रहा है ना, सब में आपको दिख रहा है लोअर शेडो ज्यादा है, सब में आपको रिजेक्शन बार बार देखने को मिल रहा है, मतलब कि बार बार कहीं ना कहीं सेलर्स अटैक कर रहे हैं, लेकिन due to heavy demand of buyers price फिर भी अब जा रहा है। लेकिन कितना तक जाएगा, एटलीस्ट उसने इस लेवल को अप्रोच कर ही लिया ना, क्योंकि ये लेवल मेरा रेजिस्टेंस था। मार्केट की जो कीमत है पिछले बार यहाँ तक गई थी, तो इस बार यहाँ तक जाने का इसका वो सपना था या जो भी था, जिसको पूरा कर दिया मतलब कैंडल्स ने। देखो बार बार लोअर शेडो, बार बार सेलर्स आ तो रहे हैं लेकिन फिर बायर्स आ रहे हैं, सेलर्स आ तो रहे हैं लेकिन फिर बायर्स आ रहे हैं। बट एट this point यहाँ पर स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस था, तो यहाँ से मार्केट का रिजेक्ट होना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो गया था, और जिसके कंफर्मेशन मुझे जिगजैग से मिली थी, क्योंकि जो जिगजैग है ना वो आ, आ, मैं आपको आगे बताऊंगी कि मैंने क्या देखा था, क्योंकि यहाँ पर जिगजैग आपको दिख रहा है, पहले यहाँ पर था मेरा, अभी यहाँ पर शिफ्ट हो चुका है। और चलो फिर आ, अगली ट्रेड की तरफ बढ़ेंगे, उसके बाद फिर मैं आपको बाकी चीज़ बताऊंगी। और अगर आपको कुछ भी अभी तक डाउट हुआ है तो आप आप पर्सनली मुझे टेलीग्राम पे बता सकते हो या फिर कमेंट में कमेंट ज़रूर करना, क्योंकि इससे मुझे काफ़ी मोटिवेशन मिलता है। और अगले ट्रेड होगी हमारी कुछ और करेंसी में, ताकि हमको और मार्केट की रियल सिचुएशन सामने आए। तो चलो यहाँ पर ट्रेड लेने की कोशिश करते हैं, और बहुत ही सुनहरा मौका दिखने को मिला है, लेकिन कम समय के लिए देखने को मिला है। ओके, तो पंद्रह सेकंड के मार्केट में हमको कुछ सपोर्ट लेवल दिखने को मिल रहा है। सपोर्ट लेवल what, देखो ये जो ग्रीन लाइन है ना, ये मेरा सपोर्ट का काम करेगा। आपको दिख रहा है कि मार्केट की जो कैंडल है वो इसके ऊपर आ गई है, यानी कि ये जो मेरा मूविंग एवरेज है, आप ऐसे समझो कि यहाँ से मार्केट ऐसे सपोर्ट लेकर आप जा सकता है। तो मूविंग एवरेज के नीचे कैंडल का आना बहुत ज़रूरी है, अदरवाइज मैं डाउन डायरेक्शन का ट्रेड प्लेस नहीं करूंगी। और आपको दिख रहा है कि पूरा तरह से मार्केट मूविंग एवरेज के ऊपर जा चुका है और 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 जिगजैग भी रिटर्न हो चुका है।
अप की ओर, इसलिए मैं यहाँ पर अभी ट्रेड प्लेस नहीं कर रही हूँ। जब तक कोई कैंडल मूविंग एवरेज के नीचे क्लोजिंग नहीं दे देती है तब तक मैं डाउन डायरेक्शन का ट्रेड प्लेस नहीं करूँगी। और शायद इस इस कैंडल में देखते हैं क्या, अरे यार देख रहे हो कितना सुंदर रिजेक्शन देखने को मिला। तो यहाँ पर जो तीस सेकंड के लिए मेरी ट्रेड होगी वो अप डायरेक्शन में ही होगी, because market में आपको दिख रहे हैं बार बार बायर्स ही आना चाहते हैं। और तीस सेकंड का ट्रेड इसीलिए लिया क्योंकि सबसे पहले तो देखो मार्केट क्या है, पंद्रह सेकंड का है। पंद्रह सेकंड के मार्केट में हमको लोअर शेडो मिल गया, रिजेक्शन दिखने को मिल गया। हो सकता है अगली पंद्रह से तीस सेकंड तक हमको डामाडोल दिखने को मिले, इसलिए जो टाइम फ्रेम है पंद्रह सेकंड के मार्केट को देखकर मैं सेफ एंट्री के लिए तीस सेकंड का ट्रेड प्लेस की, क्योंकि यहाँ पर हो सकता था मुझे फ्लक्चुएशन दिखने को मिल जाता। एक्चुअली क्रॉसओवर भी हो चुका है और यहाँ पर सॉलिड सिग्नल मिला है, इसलिए मैंने अप डायरेक्शन का भी ट्रेड इसलिए प्रेफर किया है डाउन डायरेक्शन का ना लेकर, और हमको प्रॉफिट में हो चुका है। और बढ़ेंगे अपने नेक्स्ट ट्रेड की तरफ, और जो कि हमारा फुल अमाउंट के साथ होगा, और देखेंगे कौन से करेंसी में हम ट्रेड प्लेस करेंगे। अब कुछ और देखेंगे कि मार्केट में रियल क्या क्या हम लोगों को सिनेरियो देखने को मिल सकता है, तो हम देखेंगे कहाँ ट्रेड प्लेस करें ताकि मैं आपको अच्छे से समझा पाऊँ। और चलो यहाँ पर ट्रेड प्लेस करते हैं। और यहाँ पर आप एक चीज़ देख रहे हो कि मार्केट में मेरा एक क्या है, सबसे पहले तो ट्रेंड मेरा डाउन है, दूसरा में हमको क्या देखने को मिल रहा है, अच्छा खासा सपोर्ट एरिया भी देखने को मिल रहा है। ठीक है, यहाँ भी भी सपोर्ट एरिया है, मार्केट सपोर्ट को तोड़ कर डाउन जा रहा है, यानी कि sellers is too much active. और यहाँ पर सपोर्ट लेवल पर इस कैंडल में रिजेक्शन दिखने को मिला है, नेगेटिव रिजेक्शन दिखने को मिला है डाउन डायरेक्शन के लिए। अब क्या नेगेटिव है, अगर आप मेरा पुराना वीडियो देखते हैं तो आपको पता है, अगर नहीं पता है तो कोई बात नहीं, मैं आपको बताऊंगी। फिर से मैंने यहाँ पर तीस सेकंड के लिए ट्रेड ले लिया है, इसलिए लिया। सबसे पहले तो मेरा लेवल कौन सा है, सपोर्ट लेवल है। सपोर्ट लेवल पर इस कैंडल पर एक अच्छी सी रिजेक्शन देखने को मिली। रिजेक्शन ये है कि अगर रेड कैंडल में लोअर शेडो ना हो या फिर लोअर शेडो से ज्यादा अपर शेडो बड़ी हो तो ये इस डाउन डायरेक्शन में स्ट्रेंथ को शो नहीं करता है। और लेवल भी कौन सा है, सपोर्ट लेवल है। तो यहाँ पर अगर हम अपने डायरेक्शन की ट्रेड प्लेस नहीं करेंगे तो और कहाँ करेंगे, राइट। तो ये ट्रेड हो गया है हमको विन। और बढ़ेंगे अपनी नेक्स्ट ट्रेड की तरफ। आपको लग सकता है कि ये शायद बहुत इजी है या फिर बहुत फेक वीडियो है, कुछ भी आपको लग सकता है, तो आप मेरे साथ क्लियर कर सकते हो टेलीग्राम पे ही, आप भी कर सकते हो, बहुत ईजी है, बशर्ते आपको ऐसा नहीं कि एक वीडियो में समझ में आ जाएगा, एक एक वीडियो के देखने के बाद ये ये चीज़ आप प्रॉफिट करोगे और आप ये चीज़ आप देखोगे, ये इम्प्लीमेंट करोगे और आप प्रॉफिट कर लोगे। ये ये चीज़ के साथ मेरा दिमाग और भी चीज़ें लगाते रहता है जो मैंने सीखा है, जो मेरा एक्सपीरियंस है। तो और एक ही वीडियो में मैं आपको सब कुछ बता नहीं सकती, अगर मैं बता भी दूँ तो आप उतना ले नहीं पाओगे। हो सकता है कोई वही ले ले, ये ले ले, वो ले ले, कुछ भी हो सकता है।
तो धीरे धीरे हम हर चीज़ को सीखेंगे, तो मेक श्योर कि आप धीरे धीरे सारा चीज़ वीडियो को देखो, सब्सक्राइब कर लो, बेल नोटिफिकेशन को ऑन रखो। और ऐसा नहीं है कि एक वीडियो देखने के बाद आपको सब कुछ क्लियर हो जाएगा। अभी भी बहुत सारी चीज़ें जो मैं देख रही हूँ, लेकिन मैं अभी कितना कुछ बता पाऊंगी एक ही वीडियो में। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखो, सारा सीरीज को देखो और देखेंगे कि अब हम कहाँ पर प्रॉफिट करें। आप भी कर सकते हो, बस एक्सपीरियंस का खेल है। ट्रेडिंग में कहते हैं ना कि टेन परसेंट नॉलेज है, एटी परसेंट वेट है, लेकिन जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो है एक्सपीरियंस। और एक्सपीरियंस कैसे आएगा? प्रैक्टिस से आएगा। तो प्रैक्टिस करो, और अगर आप सच में चाहते हो एक ट्रेडर बनना तो, और अगर आप प्रॉफिट कर रहे हो तो ये मेरे लिए बहुत अच्छी बात है कि अगर आपको मेरे वीडियोस कुछ भी फ़ायदा कर रही है तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा। प्लीज़ मुझे आप कमेंट में बताना। अब ये कौन सा मार्केट है? ये मार्केट था मेरा यहाँ तक तो ट्रेंडिंग, लेकिन यहाँ पर अब ये ना ही रेंज में है ना ट्रेंड में है, ये स्टक कर गया है, एक ही लेवल पर स्टक कर गया है। ये रेंजिंग मार्केट ये ना जो बहुत ही खूबसूरती से एक रेंज को फॉलो करे, अप डाउन अप डाउन, तो ये एक अच्छा खासा रेंज हुआ जिसमें डाउन ट्रेंड भी है, ट्रेंड भी है, बट ओवरऑल एक रेंज में है। बट ये कौन सा मार्केट है? स्टक हो गया है ना यहाँ पर, तो यहाँ पर थोड़ा मुश्किल हो जाता है ट्रेड प्लेस करना, बट कोई नहीं, हम नए नए चीज़ों को समझेंगे। सबसे पहले मैं मार्केट कर लूँगी एक मिनट का, क्योंकि मुझे लगता है एक मिनट के अब एक मिनट का ट्रेड आपको देखना ज़्यादा पसंद है, और यहाँ पर एक मिनट का थोड़ा कम भी रिस्की हो जाता है पंद्रह सेकंड तीस सेकंड के हिसाब से। और अगर ज़्यादा ही मार्केट वोलेटाइल है तो आप दो मिनट की ट्रेड लो, अच्छा रिजल्ट आपको मिलेगा। और यहाँ पर अब हमको क्या देखने को मिल रहा है, बहुत सुंदर सा चीज़ देखने को मिल रहा है। ये जो मेरा ग्रीन लाइन है ये मार्केट को क्या कर रहा है, बहुत ही खूबसूरती से सपोर्ट देने की कोशिश कर रहा है। तो अब हम इस कैंडल पर नज़र रखेंगे कि ये कैंडल कैसा कैसा मूव्स देता है। जैसे कि अभी इस कैंडल को देखकर क्या समझ में आ रहा है कि ये अप जा रहा है, लेकिन फिर से क्या दिखने को मिल रहा था कि ये रेड भी बन गई थी, यानी कि डाउन भी जा रहा है, लेकिन डाउन जाने के बावजूद ये फिर से ग्रीन में जा रहा है, यानी कि बहुत ज़्यादा अच्छा अपॉर्चुनिटी है कि यहाँ पर डिमांड बढ़ रहा है। किस लेवल पर, लेवल बहुत मैटर करता है। एक अच्छा खासा मूविंग एवरेज को टच करते हुए अगर कैंडल ग्रीन में बन रही है, रेड चूंकि बन रही थी बट रेड को मात देकर ग्रीन बन रही है, मतलब बहुत पावर है इस कैंडल में। अगली कैंडल मेरी ग्रीन बन सकती है। ऑल राइट गाइस, तो थोड़ा नेटवर्क प्रॉब्लम हो गया था, तो यहाँ पर हम ट्रेड प्लेस करने वाले थे, अप डायरेक्शन की करने वाले थे, लेकिन पंद्रह सेकंड के मार्केट को बिना देखे हम आपको ट्रेड प्लेस नहीं करना है। नहीं तो देखो देखो अब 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 हमको शॉर्ट शॉर्ट मिल रहा है अप डायरेक्शन की ट्रेड के लिए। पंद्रह, अगर मैं तो उसी वक्त जब मैं बोल रही थी अगर वहीं पर ले ली थी तो मेरे को लॉस होता। क्यों? क्योंकि यहाँ पर देख रहे हो फंडा ही चेंज है। यहाँ पंद्रह सेकंड में तो जो क्रॉस ओवर हुआ है वो डाउन डायरेक्शन की सिग्नल दे रहा है। तो इसीलिए जब भी आप एक मिनट का मार्केट के हिसाब से ट्रेड प्लेस कर रहे हो तो मेक श्योर कि आप पंद्रह सेकंड को ज़रूर देखो, क्योंकि जो एक मिनट में होगा ना, मतलब एक मिनट में कितना कैंडल बन रहा है, एक कैंडल, और पंद्रह सेकंड में वही कैंडल कितना बन रहा है, चार कैंडल बन रहा है। तो चार कैंडल के हिसाब से ये दोनों एस एम ए और जिगजैग का क्या क्रॉसओवर हो रहा है, ये हमको अच्छा प्रॉफिट करवाएगा। जैसे कि यहाँ पर ये डाउन डायरेक्शन का क्रॉसओवर था और यहाँ पर अप की ट्रेड लेते तो लॉस हो जाता, बट पंद्रह सेकंड में जैसे ही अप डायरेक्शन की क्रॉसओवर हो गई और एक मिनट में तो था ही ग्रीन लाइन मूविंग एवरेज जो इसको आप भेज रहा था, तो क्या मेरे लिए सोने पे सुहागा नहीं हुआ? हुआ ना। और यहाँ पर कैंडल की मोमेंटम भी बहुत ही स्ट्रांग है। तो ऐसे अगर आप मार्केट को रीड करोगे, श्योरिटी के साथ आपको लॉसेस कम दिखने को मिलेंगे। ऐसा नहीं है कि दिखेगा नहीं, नहीं हो सकता है समटाइम्स आपका कभी भी लॉस हो तो सोच लो यार मेरा आज किस्मत ही खराब है, चलो कोई बात नहीं मैं कल कर लूँगा। ये नहीं कि मैं मार्केट से रिवेंज लूँगा, ये तो कोई फ़ायदा नहीं है। आप रिवेंज लो लर्निंग के थ्रू लो, लेकिन ओवर ट्रेडिंग के थ्रू ना लो। और बढ़ेंगे अपने नेक्स्ट ट्रेड की तरफ, जहाँ पर ये भी चलो हम यहीं पर लेंगे। अब यहाँ पर एक लोग गलती ये कर सकते हैं कि मार्केट में क्रॉस ओवर हुआ है यहाँ और अप डायरेक्शन की ट्रेड प्लेस करेंगे यहाँ, तो क्या उनको लॉस हो नहीं होगा? हो सकता है कि प्रॉफिट हो जाए, बट तुक्केबाजी तो हम नहीं करेंगे। और यहाँ पर जो मेरी, ओहो मिस हो गया, मिस हो गया, यहीं पर पंद्रह सेकंड के डाउन डायरेक्शन का ट्रेड प्लेस करना था। कोई बात नहीं, ये ट्रेड, ये अपॉर्चुनिटी मुझे अच्छी खासी मिस हो गई है। ओके, तो अब मिला है थोड़ा सा डिफरेंट मार्केट, जहाँ पर, क्योंकि मैं ऐसे ऐसे मार्केट पे एक्चुअली ट्रेड नहीं करती हूँ, लेकिन मुझे काफ़ी लोगों का कोई आता है कि लॉस हो जाता है, तो सारा मार्केट में क्या क्या फंड है ये चीज़ आपको जानना भी ज़रूरी है। That's why मैं ऐसे मार्केट में ट्रेड प्लेस कर रही हूँ, अदरवाइज आप एक साफ सुथरा मार्केट लो, बट कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर जो मेरी ट्रेड होगी वो पंद्रह सेकेंड के लिए या कहो तो तीस सेकेंड के लिए डाउन डायरेक्शन में होगी और ये शॉर्ट शॉर्ट है। हालांकि आप एक चीज़ देख सकते हो, जो क्रॉस ओवर है वो अप डायरेक्शन की सिग्नल दे रहा है, बट मैंने जो ट्रेड प्लेस किया है वो डाउन डायरेक्शन का प्लेस किया है। वाई? Because मैं आपको कम प्राइस एक्शन भी बता रही हूँ, तो ऐसा नहीं है कि मैं अगर कोई इंडिकेटर ले ली तो ये इंडिकेटर बेसिस वीडियो होने वाली है। नहीं भैया, आप पूरा वीडियो देखो, आपको प्राइस एक्शन मिलेगा ही मिलेगा। और आप देख रहे हो ये ट्रेड हमारे फेवर पे भी जा रहा है, ये जो मूविंग एवरेज है बिल्कुल वैसे ही मूव भी करने वाला है, because यहाँ पर सॉलिड प्राइस एक्शन को फॉलो किया है। तो ये ट्रेड हमारी विन हो गई है और बढ़ेंगे अपनी नेक्स्ट ट्रेड की तरफ, जो कि होगा हमारा अच्छे अमाउंट के साथ हज़ार। और शायद ये वीडियो ज़्यादा लंबा हो रहा है तो आप इसके बाद मैं वीडियो नहीं बनाऊंगी, इसको इतना ही में मैं ख़त्म कर रही हूँ। और यहाँ पर जो ट्रेड होगा मुझे लगता है सिर्फ और सिर्फ, चलो क्विकलर पे ट्रेड लेते हैं, क्योंकि यहाँ पर देखते हैं कि क्विकलर पे क्या हमको मिल रहा है रिस्पॉन्स, और यहाँ पर अप डायरेक्शन की ट्रेड। तो बहुत ही सुंदर ये मेरा ट्रेड ऑपर्चुनिटी, ये ट्रेड लगा है। Oh my god, okay okay, सो ये ट्रेड मेरा विन हो गया। एक्चुअली क्यूकलर पे ट्रेड करना बहुत ज़्यादा रिस्की होता है, बहुत ज़्यादा रिस्की होता है, लेकिन इसका एक सीक्रेट है कि इस टाइप के मार्केट में क्यूकलर मेरा फेवरेट है। यहाँ पर रिजेक्शन दिखने को मिला है, जिसकी वजह से ये देखिए थे एकदम बम से यहाँ पर रिजेक्शन मिला है, पूरा रेड कैंडल था जिसकी वजह से मुझे डर लग गया था क्या हो गया, बट रिजेक्शन हो गया। तो इस टाइप के मार्केट में क्यूकलर बहुत अच्छा हमको रिजल्ट देता है। अब मैंने किस बेसिस पे क्यूकलर पर ट्रेड लिया था ये जानने के लिए कमेंट करो, जितने ज़्यादा कमेंट आएंगे एटलीस्ट आपके सौ कमेंट्स तो आने ही चाहिए। तो मैं क्यूकलर में किस बेसिस पे मैंने ये हज़ार डॉलर का एक अच्छा अमाउंट के साथ ट्रेड प्लेस किया था ये मैं आपको बताऊंगी। तो चलो क्यूकलर की बात हो ही गई है तो क्यूकलर के बेसिस पे दो तीन ट्रेड और ले लेते हैं ताकि आपको भी समझ में आए कि कैसे इस वीडियो में हम प्रॉफिट कर रहे हैं और नेक्स्ट वीडियो के लिए आपको भी ऐसे एंथुसियाज्म आए। और अब यहाँ पर मुझे लगता है बहुत ही अच्छा सुनहरा मौका है मेरे लिए, अगर ये रेड में ख़त्म हो जाता है लो शेडो के साथ, ओके बहुत ही सुंदर मौका मुझे दिखा और विश करो कि ये ट्रेड विन हो जाए। विन हो गया। Oh my god, super super and super, बहुत अच्छा लगा मुझे क्योंकि क्यूकलर पे थोड़ा रिस्की हो जाता है और मैंने एक मिनट का मार्केट को देखकर लगा दिया था एक्चुअली, ये बहुत ज़्यादा रिस्की था। लेकिन ये कैंडल की जो प्राइस एक्चुअली, अब कई लोग बोल सकते हैं कि एक मिनट का मार्केट देखकर आप पाँच सेकंड के लिए ट्रेड कैसे प्लेस कर सकते हो। ऑफ कोर्स ये थोड़ा बहुत ज़्यादा रिस्की है, that's why मैंने आपको बोला कि विश प्रे करो कि ये ट्रेड हमारा विन हो जाए। बट यहाँ पर कुछ एडवांस चीज़ें जो मैं देख रही हूँ, और ऐसा नहीं कि हर चीज़ फेक है, क्योंकि ऐसा नहीं है यार, अगर आपको लगता है कि फेक है तो मेन फंडा मेरा फेक रियल ये सब के बीच में उलझने से ज़्यादा बेहतर है कि जहाँ से नॉलेज मिल रहा है बटोर लो। और आप देख रहे हो कि थर्टी थ्री डॉलर से मैंने चार हज़ार डॉलर तक का किया है profit with this price action और कुछ इंडिकेटर के थ्रू। बाकी क्यूकलर का वीडियो जानने के लिए, उसका क्या स्ट्रेटजी मैंने यूज़ किया है इसको जानने के लिए आप कमेंट ज़रूर करना, एटलीस्ट हंड्रेड कमेंट्स तो आने ही चाहिए। मैं आपको अपना टेलीग्राम भी दिखा देती हूँ, ये टेलीग्राम आप ज्वाइन कर लेना डेली बेसिस पे। यहाँ पर कंपाउंड, और कई लोग कहते हैं कि आप कंपाउंडिंग वीडियो बनाते हैं तो कंपाउंडिंग भी करवाया करो, तो वो ऑलरेडी चलता है यार, आपको सिर्फ ज्वाइन होना है। आप देख सकते हो हंड्रेड से फाइव हंड्रेड डॉलर आप कर सकते हो, और क्या इसका प्रोसेस है सब कुछ देख लेना, मिनिमम डिपॉजिट क्या है देख लेना। और यहाँ पर आपको शॉर्ट शॉर्ट सिग्नल्स भी मिलते हैं, और ऐसा नहीं होता कि कभी लॉस नहीं होता। जैसे कि ये देख लो, ये हमारा पूरा शॉर्ट शॉर्ट गया, बट हमेशा ही मैं शॉर्ट शॉर्ट लेती हूँ। ये गिव अवे का हमारा रिजल्ट भी आया था, और आ, लेकिन ऐसा नहीं होता कि हमेशा ही आपको प्रॉफिट होगा। मुझे खुद भी बहुत लॉस हो जाते हैं, लेकिन ओवरऑल मैं प्रॉफिट में रहती हूँ। क्यों रहती हूँ? क्योंकि अगर आप जो रूल्स है मार्केट में, जो नॉलेज है उसको फॉलो करोगे तो आपको रिजल्ट मिलेगा ही। एक दो लॉस से फ़र्क नहीं पड़ता। कभी कभी मेरा लॉस हो जाता है, या लेकिन ओवरऑल आप क्या हो ये ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बाकी अगर वीडियो में कुछ भी जानने लायक मिला हो तो मुझे कमेंट में बताना। अगर आपके कमेंट्स नहीं आते हैं तो मुझे वीडियोस बनाने के बिल्कुल भी नहीं मन करते हैं। और प्लीज़ कमेंट किया करो, वीडियो को लाइक करो, दोस्तों के साथ शेयर करो और मुझे बताना कैसा लगा, और सब्सक्राइब करना, टेलीग्राम को ज्वाइन करना। सी you soon, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Love you.